वजन बढ़ना किसको अच्छा लगता है सभी चाहते बॉड़ी वेट नॉर्मल रखने के लिए तो आज मैं आपको एक होमेपाथी मेडिसिंस के बार में बताने वाली हो जिसको अगर आप लेते हो तो हर एक महीने में आपको 3-4 किलो तक आपको वजन बिल्कुल कम होगा मैं यहां पर बैठके गैरंटी के साथ बदाती हो बीना देरी करते हो चलिए वीडियो में आगे जाते हैं वीडियो में आगे जान से वहले मैं बता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और दोस्तात मेरे वीडियो को शेयर कीजे लाइक कीजे और कोई प्रॉब्लम रहा तो तब मुझे कमेंड में लिग सकते हो Hey everyone, I am Anishuav, welcome back to my channel Phytolakka berries क्या करते है, यह आपका वजन कम करने में मदद करता है बस कुछ नहीं, यह मेटपोलिजम को हाई कर देता है तो fat metabolism अगर हाई हो जाते हैं तो आपका fat का deposition है बॉड़ी में वह कम होने लगते हैं और धीरे-धीरे जो extra fats है वह भी burn out हो जाते हैं तो आप धीरे-धीरे slim होने लगते हैं excessive fat जो है वह बिल्कुल गलने लगता है Phytolakka berries fat deposition को तो कम करता ही है उसके साथ digestive system को भी improve करते है gas, acidity, यह सारी चीज़े नहीं होगा खाना अच्छे से हजम होगा तो इसको लेने से वह भी आपका ठीक हो जाएगा इसका मतलब यह मत सोचिए कि Phytolakka berries मैं ले रही हूँ, पी रही हूँ इसका मतलब मैं कुछ भी खा सकते हूँ आपको अगर effective results चाहिए तो आपको fat जो खाने में जादा है वह आपको आपको वजन जल्दी कम करना है तो आपको बिल्कुल फूट्स वेजीटेबल्स इसमें जादा कॉंसें करना होगा उसमें जादा आपको खाना है आप साथी सत मैं बता दू कि यह भी बहुत अच्छे होता है आपको Amazon में मिल जाएगा बुचे लिंक मिलता है अफ़को पूड़ भी नहीं खाओगे अब खाने का जो क्रेविं नहीं रहेगा आप अराम से दिरे अपना वजन कम कर सकते हो साथ में अगर अब चाहो तो थोड़ा से एक्सरसाइस कर सकते हो अगर एक्सरसाइज करोगे थोड़ा बहुत और खाना सही से खाओगे और साथ में अच्छा एफेक्टिव रेजल्ट अपको मिलेगा अब बात करते हैं अपको पहले सुबे उठके हापका गर्म पानी लेना है और फायिटलक का बैरिस थर्टी तू थर्टी फाइब ड्रॉप्स उसमें डालना है और चैसे चाय के थरा थोड़ा-थोड़ा करके आपको पीना है इस तरह से सुबे एक बर पीना है फिर दो पहर को आपको लेना है जब आप लांच कर रहे हो आफटर लांच मीनिमम टू आवर्स का गैप के बाद आपको फिर से लेना है फिर आपको इवनिंग को ले लेना है और अगर बहुत साथ सीरियस हो अपनी मोटापको लेकर तो आप इंटीमिंटेंट फरस्टिंग करिये बहुत हेल् इंटीमिंटेंट फरस्टिंग क्या है सुनने में बहुत दर लग रहे है कि क्या है लेकिन कुछ भी नहीं साम का साथ बज़े तक आप खाना काई तो इस बीज में जो गैप हो जाएगा तो आपका जो डाजिस्टिटिव सिस्टेम है उसको रेस्ट मिलेगा और मेटापोलि तो इस तरह से फॉलो किजिए 5-6 महिने तक तो फास्ट फूड मत खाये बाहर का खाना मत खाये मीठा कम खाये और सीट जैसे कि मैंने बूला अल्मांड अक्रोट पेस्ता इसारी चीज़ आपका फैट नहीं बढ़ाएंगे साथी साथ में चियार सीज फ्लेक सीट जो जो सी अगल, साथी चीज़ आपक अच्छान मैं आपक खाया है तो आपके मेरा वज़ातिया है मेरा मोटाप कम हो गया है अभी मैं बहुत साथ ज़ा दीहां है तो आप इसको फालो कीजिए मैंने में 3-4 किलो अपका इस तरह से ऐसे खाना पीना अच्ट फोड़ा बहुत बहुत लेजिए और क्या करना है वीकली टू डेस या त्री देस इंटेमिंदेंट फस्टिंग अप कीजिए बहुत अच्छ रिजल्ट मिलता है और उससे क्या हो तो आपका अपका अप्टा लेट सही रहा तो बहुत जाए रहा है तो इसके एक अच्छा बॉदी होट ज़रुरी है आप अलफा ये लिजीए अलफा अलफा मदें चक ये बारे में मैंने कली वीडियो बनाया आप जाकर देखिए और वज़ान अगर कम करना है पट व्यवारी बीज लिजिए मेरा नेस्ट वीडियोच वीडियो चो रहे हैं उसमें बहुत से बेनीफिट्स है रिगूलर मेरे निक्स वीडियो में तब तके लिए बाइ